हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है TrainwithShubham चैनल पे और आप देख रहे हैं DevOps Bootcamp का डे एट। बहुत ही अमेजिंग होने वाला है। आपने देख ही लिया है कि Ansible की प्लेबुक्स के बारे में बात करने वाला है। बस इतना ही नहीं, आज हम लोग 20 मिनट के अंदर तीन प्लेबुक्स बनाने वाले हैं। वो भी अगर आपने लाइफ में कभी भी Ansible की प्लेबुक नहीं बनाई है तो ये मेरी गारंटी है कि at the end of the video आप प्लेबुक बनाना सीख जाओगे। भैया ये प्लेबुक है क्या? और उससे पहले आपको समझना पड़ेगा कि ये Ansible क्या है। उसके लिए मैंने वीडियो बनाई हुई है तेरह दिन पहले। I know video थोड़ी लेट आई है, बट तेरह दिन पहले की जो वीडियो है Ansible tutorial for DevOps, ये आप देख लीजिए। इससे क्या हो जाएगा, आपको समझ में आ जाएगा कि हम प्लेबुक क्यों बनाते हैं। प्लेबुक बनाने के लिए हमें एक लैंग्वेज चाहिए होती है जिसको बोलते हैं YML, ठीक है। YAML भी बोलते हैं, YML भी बोलते हैं, YAML भी बोलते हैं। तो प्लेबुक्स बनती है YAML पे। तो उस पे भी मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है जिसका नाम है YML for DevOps। आपको डे सिक्स एंड डे सेवन देखना पड़ेगा डे एट से पहले। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर देते हैं। बहुत ही सिंपल सा होता है प्लेबुक का कॉन्सेप्ट। अगर आपको किसी भी सर्वर को या फिर ग्रुप ऑफ servers को ऑटोमेटिकली उसमें कुछ फाइल्स पहुंचानी है, उसको कॉन्फ़िगर करना है, उस पर कुछ इंस्टॉल करना है, कुछ प्रोजेक्ट्स रन करने हैं, बेसिकली अगर आपको मल्टीपल servers को ऑटोमेट कर देना है तो वो जो ऑटोमेशन की स्क्रिप्ट होती है ना, उसको बोलते हैं प्लेबुक। तो चलिए प्लेबुक बनाते हैं। उस प्लेबुक को बनाने के लिए हमें क्या चाहिए होगा, एक आर्किटेक्चर चाहिए होगा जो कि आपके सामने Ansible का मास्टर, जहां पे आपका Ansible इंस्टॉल्ड होगा, तीन सर्वर जहां पे हम लोग मास्टर की हेल्प से अलग-अलग चीजें इंस्टॉल करेंगे, हम लोग फाइल्स क्रिएट करेंगे, हम लोग यूजर्स क्रिएट करेंगे, हम लोग पैकेजेस भी इंस्टॉल करेंगे। तो चलिए स्टार्ट कर देते हैं। सबसे पहले मैं देखना चाहूंगा कि ये जो मेरा मास्टर है, Ansible मास्टर है, क्या इसकी इन्वेंट्री फाइल में सारे ये सर्वर वन, सर्वर टू, सर्वर थ्री की इंफॉर्मेशन है क्या? तो है या नहीं, तो मैं क्या करूंगा, इन्वेंट्री फाइल को खोल के देख लूंगा। ये कमांड कैसे पता चली भैया, Ansible Inventory ये सब कहां से आ रहा है? लास्ट वीडियो में देखना और डिस्क्रिप्शन में भी चेक करना, नोट्स रहते हैं डिस्क्रिप्शन में। अब ये करने के बाद आपको समझ में आ चुका है कि हाँ भैया ये मेरे होस्ट है, तीन सर्वर है, तीन होस्ट है, क्या ये सारे सर्वर एक्सेसिबल है? तो चलो देखते हैं पिंग करके। तो ये जो मॉड्यूल है ना, पिंग मॉड्यूल है, देखते हैं जरा ये सर्वर एक्सेसिबल है क्या ना। सर्वर इज एक्सेसिबल, सक्सेस आ चुका है, पिंग का पोंग आ चुका है, बढ़िया बढ़िया, ये सारे एक्सेसिबल है। इसका मतलब मैं यहां से प्लेबुक बना सकता हूं और तीनों सर्वर पे रन कर सकता हूं। तो चलो प्लेबुक बनाते हैं। M K D I R playbooks. Generally मैं क्या करता हूं, एक फोल्डर बना लेता हूं, उसी में सारी प्लेबुक्स रखता हूं। तो सी डी प्लेबुक्स, ओके, मैं प्लेबुक्स के अंदर आ चुका हूं, खाली है। चलो बनाते हैं पहली प्लेबुक। पहली प्लेबुक मेरी ऐसी होनी चाहिए कि ये जो मेरा मास्टर सर्वर है वहां से मैं एक कमांड दूं और सारे servers पे तीन फाइल क्रिएट हो जाए, मतलब एक एक सर्वर पे एक एक फाइल क्रिएट हो जाए। तो क्रिएटिंग अ फाइल ऑटोमेटिकली यूजिंग Ansible. ये हमारी प्ले, पहली playbook. So vim create file dot yaml, आप वाई ए एम एल भी लिख सकते हो, आप वाई एम एल भी लिख सकते हो, दोनों चलता है। एंटर, क्रिएट फाइल हो गया। अब YAML जब स्टार्ट होती है तब कैसे करते हो स्टार्ट? ये विम है तो आई से आप इंसर्ट करोगे और एक दो तीन, तीन हाइफन डालोगे, इससे आपकी YAML file start हो जाती है। अब ये जो प्लेबुक होती है ना वो लंबी सी लिस्ट होती है, लिस्ट ऑफ कमांड्स होते हैं। अगर आपने YAML का ट्यूटोरियल देखा है तो लिस्ट किससे स्टार्ट होती है? लिस्ट एक हाइफन से स्टार्ट होती है। अभी पहला जो चीज रहता है ना वो रहता है नेम, कि आपकी प्लेबुक का नाम क्या है। So this playbook will create a file, ये इसका नाम है। अब ये प्लेबुक कौन से कौन से servers पे चलने वाली है, उसके होस्ट कौन से कौन से वाले हैं। भाई मैं तो चाहता हूं सारे servers पे चल जाए, तो मेरा होस्ट इज ऑल, ठीक है, मैं होस्ट सारे होस्ट पे चलाना चाहता हूं। अब मैं चाहता हूं कि जब भी ये फाइल क्रिएट करे एज अ सुपर यूजर या फिर एज अ रूट यूजर ये फाइल क्रिएट करे, उसके लिए क्या कमांड है? उसके लिए कमांड है बिकम, ओके, बुक में नहीं रे, बिकम और ये ट्रू। जैसे ही आप बिकम ट्रू लिखते हो इसका मतलब है कि आपका रूट यूजर बन चुका है। That is how you become true, okay. अब ये करने के बाद आपको सबसे इंपॉर्टेंट काम करना है जो कि है ऑटोमेशन का, विच इज टास्क. अब ये टास्क लिखने के बाद आप एंटर मारोगे और यहां से आपके टास्क स्टार्ट हो सकता है। आप एक ही प्लेबुक में मल्टीपल टास्क भी दे सकते हो दोस्तों। तो अभी के लिए एक प्लेबुक में एक टास्क देता है जिससे कि आपको समझ में आ जाए कि क्या चल रहा है। मैं सबसे पहले देना चाहूंगा अपने टास्क को एक नाम, कि मेरा एक टास्क जो है वो हाइफन नेम इज माई, क्या नाम रखे यार, तो क्रिएट अ फाइल, ये आपका नाम हो गया। अब इसके बाद आप जो भी लिखते हो ना, इसके बाद आप जो भी लिखते हो वो बेसिकली होता है एक मॉड्यूल। Ansible के कितने मॉड्यूल्स होते हैं? Ansible के यार बहुत सारे मॉड्यूल्स होते हैं यार, बहुत सारे। अगर आप Ansible के बैक में चले जाओ तो इतने सारे मॉड्यूल्स हैं ना, ये ऑल मॉड्यूल्स अगर आप देखोगे इतने सारे मॉड्यूल्स हैं। अज्योर के भी मॉड्यूल्स है, एपीटी के मॉड्यूल्स है, AWS के मॉड्यूल्स है। तो आप किसी भी चीज को ऑटोमेट कर सकते हो यूजिंग मॉड्यूल्स। तो मैं आपको आई होप थोड़ा थोड़ा क्लियर हो रहा है कि आपको क्या करना है, एक फाइल बनानी है जहां पे टास्क में आपको मॉड्यूल लिखना है। तो ये जो मॉड्यूल है हम लोग क्या करने वाले हैं, फाइल के साथ काम करने वाले हैं। तो फाइल को अगर आपको कहीं पे स्टोर करानी है, क्रिएट करानी है, तो उसके लिए क्या चाहिए होता है, फाइल का नाम चाहिए होता है और जहां पे स्टोर करानी है उसका पाथ चाहिए होता है। तो यहाँ पे आ जाएगा आपका पाथ, तो ये पाथ हो गया। अब मुझे कहाँ स्टोर कराना है, मुझे इस सर्वर के इधर होम उबंटू में एक फाइल क्रिएट करानी है, ठीक है। तो पाथ में हो जाएगा ये।
स्लैश आपकी फाइल का नेम, आपके फाइल का नेम क्या है, लाइक शेयर सब्सक्राइब, तो सब्सक्राइब डॉट टी एक्स टी। ये मैं क्यों बोलने वाला हूं, क्योंकि आप लोग वीडियो देखते तो हो, लाइक भी करते हो, कमेंट भी करते हो, बट सब्सक्राइब नहीं करते। तो तुरंत सब्सक्राइब कर लो और वीडियो को लाइक भी करना। तो ये है आपका पाथ। और आप क्या चाहते हो, आपकी फाइल की स्टेट क्या हो, या फिर जो भी आप फाइल बनाते हो वो कैसे फाइल बनाते हो, आप टच ये कमांड यूज करके फाइल बनाते हो। तो स्टेट टच ये करके आपने एक प्लेबुक लिख दी है हार्डली 10 मिनट के अंदर, आई थिंक 10 भी नहीं, एग्जैक्ट बोलूं तो 7.5 मिनट के अंदर, कि कैसे आप एक फाइल क्रिएट कर सकते हो। अब इसको escape colon W Q enter करके मैं सेव कर दूंगा और मैं रन कर दूंगा अपनी प्लेबुक। तो चलो दोस्तों मेरे साथ रन करते हैं। अगर ये प्लेबुक एक बार में रन हो गई तो मुझे आप कमेंट करके बताओगे कि आपको ये एक्सपीरियंस कैसा लग रहा है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Ansible playbook ये कमांड है जिससे कि आप प्लेबुक रन करते हो। प्लेबुक का नाम क्रिएट फाइल डॉट यैमल। अब ये प्लेबुक कौन से कौन से होस्ट पे चलने वाली है, उसके लिए होती है आपकी inventory file. So hyphen I slash home slash Ubuntu slash Ansible, okay Ansible slash hosts, ये हो गई आपकी इन्वेंट्री। अब आपको सिक्योरिटी भी चाहिए, आपकी प्राइवेट की भी चाहिए। So hyphen hyphen private key is equal to tilde slash dot S S H slash, ये हो गई मेरी की। अब मैं इसको रन कर दूंगा, run. Okay, this playbook will create a file gathering facts. Okay okay server creating a file, changed is equal to 1। इसका मतलब है कि मेरी प्लेबुक ने मेरे तीनों सर्वर में कुछ ना कुछ चेंजेस किए हैं। क्या चेंजेस किए हैं? यहाँ पे एक फाइल आ जानी चाहिए जिसका नाम क्या होना चाहिए, सब्सक्राइब डॉट टी एक्स टी। अगर आ जाएगी तो सब्सक्राइब जरूर करना। L S subscribe dot T X T आ चुकी है। क्या इस सर्वर पे भी आई है? हाँ, इस पे भी आ चुकी है। क्या इस सर्वर पे भी आई है? हाँ भाई, इसमें भी आ चुकी है। तो इस तरह से आपने एक सिंपल सी प्लेबुक बनाई और तीनों servers को ऑटोमेट कर दिया विद इन 10 मिनट्स। तो चलो इसी के साथ पहला प्रॉमिस तो पूरा हुआ कि एक प्लेबुक बना के दूंगा। सेकंड प्रॉमिस भी पूरा ही कर देते हैं, क्या दूसरा प्लेबुक बना देता है। अब जनरली कैसे होता है, जब भी हम लोग मल्टी इन्वायरमेंट मल्टी सर्वर पे बात करते हैं तो हम लोग यूजर्स भी क्रिएट करते हैं। So as a DevOps engineer आपको पता होना चाहिए कि एक यूजर कैसे क्रिएट करता है। Create user dot Y M L, again the drill, आपको 3 बार अंडर, uh, हाइफन लगाने हैं, स्लैश नेम दिस प्लेबुक। कौन से कौन से सर्वर पे, hosts is equal to all, equal to नहीं बेसिकली ये colon host all. As a root user मैं बनाना चाहूंगा यूजर को, तो बिकम ट्रू, बिकम ट्रू मतलब एज अ रूट यूजर आप काम कर रहे हो, ठीक है। बिकम ट्रू। टास्क क्या है मेरे, टास्क है मेरे पहला नेम, क्या नाम डाले यूजर का, TrainwithShubham डाल देते हैं, TrainwithShubham, ठीक है, आप अपना नाम भी डाल सकते हो। ये हो गई मेरी डिस्क्रिप्शन। अब आप यूजर कैसे बनाओगे, बहुत ही सिंपल है दोस्तों, बहुत ही ज्यादा सिंपल है। यूजर इज द मॉड्यूल और जहां पे आपको नेम इज इक्वल टू आपका जो भी नेम डालना है, तो TrainwithShubham. To create a user name TrainwithShubham, the module which you will be using is user और फिर name is equal to TrainwithShubham. बस इससे आप एक बढ़िया सा यूजर क्रिएट कर सकते हो। तो चलो बनाते हैं। सेम कमांड है, same Ansible playbook create file की जगह मैं क्या करूंगा, क्रिएट यूजर कर दूंगा। So that becomes create user and enter. This playbook will create a user, gathering facts, okay, changed one, which means user create हो चुका है। आपको कैसे पता चलेगा कि यूजर को ढूंढने के लिए कमांड क्या है, कि कैसे पता चलेगा कि यहाँ पे लिस्ट ऑफ यूजर्स। तो देखो दोस्तों, बहुत लोग ना मेरे से क्वेश्चन पूछते हैं कि ये चीज कैसे, what is the difference between Ansible and Jenkins. ठीक है, मैं तो आपको आंसर बता ही दूंगा, बट एक सिंपल सी बात है, अगर आप यहाँ पे लिख दो how to find list of users in Ubuntu, simple, ये इससे भी मिल जाएगा। How do I list all the users in Ubuntu, या list all the user by displaying the etc password file. ठीक है, तो अगर मैं cat slash E T C slash P A double S W D file को लिस्ट कर दूंगा तो मुझे सारे यूजर्स मिल जाएंगे। आप देख सकते हो TrainwithShubham भी आ चुका है। यही अगर कमांड मैं सारे servers पे डाल दूंगा cat slash E T C slash P A double S W D password, तो मुझे ना ये एंड में TrainwithShubham मिल जाएगा। तो इसका मतलब है कि मैंने मास्टर से सारे servers पे एक यूजर क्रिएट कर दिया जिसका नाम है TrainwithShubham. सो दोस्तों देखा आपने कि कितना आसान होता है। चलो एक और चीज, यहाँ पे चेंज इक्वल टू 1 आ रहा है। इंटरव्यू क्वेश्चन कि चेंज इक्वल टू 0 का क्या मतलब है? इसका मतलब है लेट्स से मैंने ये प्लेबुक रन की क्रिएट यूजर की, अब यूजर तो ऑलरेडी एग्जिस्टेड है ना, यहाँ देखो अभी क्या होगा, गैदरिंग फैक्ट क्रिएट यूजर, ठीक है, ओके आया, but change equal to 0, इसका मतलब है प्लेबुक रन हुई, प्लेबुक ने सब अपना काम किया, बट प्लेबुक ने देखा कि ऑलरेडी वहां यूजर क्रिएटेड है, इसलिए कुछ भी सर्वर में चेंजेस नहीं किए। तो पहले आपका चेंज इक्वल टू 1 था, चेंज इक्वल टू 0 मतलब कोई भी चेंजेस नहीं हुए आपके प्लेबुक की वजह से। तो इस तरह से आप चेंजेस भी ट्रैक कर सकते हो। तो दोस्तों मैंने आपको प्रॉमिस किया था कि हम लोग ना 3 प्लेबुक बनाने वाले हैं, ठीक है, 3 प्लेबुक्स बनाने वाले हैं, जिसमें से 2 तो बन गई, ठीक है, create a user and create a file तो बन गई। सबसे interesting playbook, generally as a DevOps engineer आपका क्या काम होता है, लेट्स से 50 मशीन्स है, पचास, 50 इंस्टेंसेस है, सब में आपको डॉकर इंस्टॉल करना है। लेट्स अज्यूम आपको सब में डॉकर इंस्टॉल करना है, कैसे करोगे आप? क्या हर एक मशीन पे जाओगे वहां पे बैठ के सुडो एपीटी इंस्टॉल डॉकर? ये नहीं करोगे यार, आप यूज करोगे Ansible.
और अगर आपको वो फाइल चाहिए, वो स्क्रिप्ट चाहिए, वो प्लेबुक चाहिए जिससे कि डॉकर आप इंस्टॉल करो, तो मैंने नोट्स बनाए हुए हैं। तो आपको जाना है trainwithshubham.com पे, ओके, trainwithshubham.com पे, वहां पे जाना है ब्लॉग में। ब्लॉग में मेरे ansible के नोट्स आपको मिल जाएंगे, जेंकिंस के नोट्स, और सबसे पहले प्लेबुक्स भी मिल जाएंगे। तो प्लेबुक्स पे जाना है और आपको ये इंस्टॉलिंग डॉकर की प्लेबुक मिल गई है। अगर आपको इस चीज से अच्छा लगा थोड़ा सा भी तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, कमेंट में मुझे बताइए कि वीडियोस कैसी लग रही है। चलिए डॉकर को इंस्टॉल करते हैं। आपका इंस्टॉल करने के लिए चलो समझते हैं, पहले पहले समझते हैं कि ये प्लेबुक बोलती क्या है। तो this playbook will install Docker. तो नेम तो आपको पता ही है, डिस्क्रिप्शन हो गया वो। होस्ट सारे बेसिकली uh, servers पे डॉकर इंस्टॉल कर देगी, become true as a root user कर देगी। टास्क, ये सारे लिस्ट ऑफ ऑटोमेशन टास्क है। अब देखो इसमें टास्क ना तीन टास्क है, ये एक टास्क है, ये एक टास्क है और ये एक टास्क है। तो तीन टास्क ये कर रहा है। चलो देखते हैं कि क्या क्या कर रहा है। सबसे पहले एपीटी की, ये एक मॉड्यूल है। अगर आप यहां पे सर्च करोगे एपीटी अंडरस्कोर की, तो एपीटी क्या होता है? ऐड और रिमूव एन एपीटी की, मतलब एप्लीकेशन का जो पैकेज होता है उसका एक की ऐड कर देता है। तो इस यूआरएल से बेसिकली डॉकर अगर आपको इंस्टॉल करना है तो तीन प्रोसेस में होती है। आपको पहले की इंस्टॉल करनी पड़ती है, मतलब की लानी पड़ती है, फिर रिपोजिटरी डाउनलोड करनी पड़ती है, फिर उसके बाद डॉकर इंस्टॉल होता है। तो वो तीन चीजों को आपने ऑटोमेट कर दिया है यूजिंग वन प्लेबुक। तो यूआरएल में आपने यूआरएल डाल दी जहां से आपको की मिलेगी डॉकर को डाउनलोड करने के लिए। तो ये पहला टास्क हो गया डॉकर डाउनलोड। पहला टास्क यूज कर लेते हैं, ये आप डायरेक्टली भी कॉपी कर सकते हो, नॉट अ प्रॉब्लम, ठीक है। Vim install underscore docker dot Y M L, okay, और यहाँ पे इंसर्ट करके मैं पेस्ट कर दूंगा, ठीक है। पूरा इंडेंटेशन बिगड़ चुका है, तो चलो इंडेंटेशन लगा दो सबसे पहले। तो सबसे पहले आपकी जो फाइल होती है YAML, वो कभी भी ऐसे स्टार्ट नहीं होती, इट शुड स्टार्ट विद 1 2 3, ओके डन। ये होगा नेम, होस्ट आपका आएगा नेम के लाइन में, बिकम भी आएगा आपके नेम के लाइन में, टास्क भी आएगा आपके नेम के लाइन में। इससे क्या हो जाएगा, ये पूरी एक लिस्ट हो गई है। अब टास्क के अंदर आप लिस्ट बना रहे हो, तो टास्क के अंदर नेम है, नेम के अंदर आपका मॉड्यूल है, ठीक है, ये आपका मॉड्यूल है, और मॉड्यूल के अंदर यूआरएल है। तो ये मॉड्यूल तक आया, इसके अंदर यूआरएल। अब इसको क्लोज कर दो, एंटर। इसको सिर्फ इतना पार्ट चला के देखो कि की रन हो रही है नहीं, तो ज्यादा कुछ नहीं, ऊपर वाली कमांड है, ठीक है, क्रिएट यूजर जैसे आपने किया था वैसे ही इंस्टॉल डॉकर, ठीक है। अभी I know पूरा डॉकर इंस्टॉल नहीं हुआ है, मैं बस दिखा रहा हूं कि एक ही प्लेबुक में आप मल्टीपल टास्क कैसे डाल सकते हो। तो install docker dot Y A M L Y M L, ठीक है, this playbook will install Docker, gathering info, adding GPT, GPG key.
और ठीक है, की ऐड हो चुकी है। चेंज जीरो क्योंकि मैंने ट्राई किया हुआ था की ऐड करना, सो तभी उसने चेंज नहीं किया हुआ है। चलो ये पार्ट हो चुका है, मतलब आपकी जो इंस्टॉल डॉकर फाइल है उसका एक टास्क आपने पूरा कर दिया है। चलो दूस-, दूसरा टास्क भी पूरा कर देते हैं। दूसरा टास्क क्या है, नेम ऐड डॉकर रिपोजिटरी। तो एपीटी रिपोजिटरी वो मॉड्यूल है जिससे आप डॉकर की रिपोजिटरी ऐड कर देते हो। तो यहाँ पे आके ये जो आपका स्टेट हो गया इसके बाहर आओगे, नेम पे आओगे, ठीक है, नेम वाली लाइन पे आओगे, पेस्ट कर दोगे, इससे क्या होगा, आपका सेकेंड टास्क आ जाएगा। ठीक है, ये आपका सेकेंड टास्क है। फिर से इसको एकदम इंडेंटेशन में डाल दो, ओके आ गया इंडेंटेशन में, और इससे बेसिकली क्या हो जाएगा, आपकी रिपोजिटरी ऐड डाउनलोड हो जाएगी, डॉकर की रिपोजिटरी डाउनलोड हो जाएगी। तो पहला टास्क जीपीजी की ऐड हो गई, दूसरी टास्क रिपोजिटरी ऐड हो गई, तीसरा टास्क आपको डॉकर इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल कैसे करोगे, बहुत सिंपल है, एपीटी नाम का मॉड्यूल होता है। ठीक है, अब यहां पे आ जाऊंगा मैं एंड अपने डॉकर को इंस्टॉल करने का टास्क लिख दूंगा। आप देख सकते हो कैसे एक ही प्लेबुक में मैं मल्टीपल टास्क लिख रहा हूं। बस इसको थोड़ा सा अलाइन कर दो, ये आई थिंक मेरी तरफ से ही गड़बड़ होगी इसलिए थोड़ा टाइम लग रहा है, just be patient with me. अब ये करने के बाद आई थिंक सब हो चुका है। मैं इसको एक्सप्लेन कर देता हूँ फटाक से। नेम इंस्टॉल डॉकर, तो ये तीसरा टास्क है जो इंस्टॉल करेगा Docker. APT is the module जिससे कि आप कोई भी पैकेज इंस्टॉल करते हो। नेम क्या है, पैकेज का नाम है डॉकर कम्युनिटी एडिशन। स्टेट क्या है, लेटेस्ट, तो मैं लेटेस्ट का डॉकर इंस्टॉल करने वाला हूं। एस्केप कोलन डब्ल्यू क्यू, ये करने से डॉकर इंस्टॉल हो जाएगा। सबसे पहले मैं चेक करूंगा कि मेरे पास डॉकर है भी या नहीं। तो अपने ये मैं आ चुका हूं Ansible सर्वर 1 पे। चलो डॉकर कमांड चला के देखो, भैया डॉकर नॉट फाउंड, डॉकर तो है ही नहीं हमारे पास। कोई बात नहीं, इंस्टॉल कर देते हैं। यहाँ पे आ जाते हैं एंड लिख देते हैं Ansible playbook install Docker on all of my servers. Let's go. This playbook install Docker. Okay, adding key, adding repository, installing Docker. थोड़ा टाइम लेगा, I know. इतने टाइम में आपसे बात कर लेता हूँ कि डेफिनेटली चेकआउट कीजिएगा यहाँ पे आके मेरे कोर्सेज, जिसमें आपको बहुत ही अमेजिंग कोर्स मिलेगा, Linux for DevOps free course है। इसी, अ, सैटरडे को हम लोग लाइव जाने वाले हैं, तो आप जरूर इस पे अप्लाई कीजिए। और अगर आपको devops में और चीजें सीखनी है तो we have an advance beginners का कोर्स है, मतलब एडवांस वो बोलने के लिए basically beginners to advance DevOps course है। 1 अक्टूबर से स्टार्ट हो रहा है, तो तुरंत एनरोल कर लीजिए। ओके, तो ये आ चुकी है आपकी एरर। क्या एरर है भैया? काफी बड़ी एरर आ गई यार। ओ मैं समझ गया। तो बेसिकली ये क्यों हुआ पता है? क्योंकि आपका जो सर्वर है वो अपडेटेड नहीं है। तो जो डॉकर का कम्युनिटी एडिशन चाहिए ना, उसके लिए आपका पूरा सर्वर, सारे servers अपडेटेड चाहिए। तो चलते हैं अपडेट करने की कमांड ढूंढ लेते हैं। तो अगेन ब्लॉग पे जाओ, Ansible Playbooks पे जाओ, और ये Ansible all upgrade server, ये है आपकी कमांड जिससे कि सारे servers अपग्रेड हो जाएंगे। ठीक है, जो जो चीजें, चीजें मिसिंग होती है उससे अपग्रेड हो जाएंगे। वो क्या बोल रहा है कि अच्छा इन्वेंट्री फाइल नहीं दी मैंने, तो हाइफन आई, ये हो गई मेरी इन्वेंट्री फाइल। ओके, अब <laughs> वही चीज मैंने क्योंकि पब्लिक की नहीं दी तो hyphen hyphen public key, sorry public key नहीं रे, प्राइवेट की एंटर। इससे क्या हो जाएगा, आपके जितने भी servers हैं वो सारे अपडेट होने लगेंगे। चलो हो जाएगा, आई थिंक ये हो गया है, सक्सेस सक्सेस सक्सेस, ओके हो गया, सारे चीजें अपग्रेड हो चुकी है। अब हम लोग करते हैं भैया अपना डॉकर इंस्टॉल। ओके चलो देखते हैं क्या क्या होता है। एडिंग जीपीजी की कर दिया, एडिंग डॉकर रिपोजिटरी कर दी, इंस्टॉल डॉकर हो चुका है। चलो डॉकर हो चुका है इंस्टॉल। अगर अब मैं यहाँ जाऊं और अगर मैं डॉकर का कमांड लिख दूं तो मेरा डॉकर हो चुका है इंस्टॉल। दोस्तों इस तरह से आपने मेहनतों से जूझते हुए, मुश्किलों से लड़ते हुए और बहुत ही आसानी से 20 मिनट के अंदर आपने सीख लिया है कि कैसे एक प्लेबुक बनाता है। वो भी ये नहीं कि सिर्फ एक बिगिनर्स की प्लेबुक, हमने एडवांस भी देखा कि कैसे आप डॉकर सारे servers पे इंस्टॉल कर सकते हो। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी, आई होप आपको इस वीडियो से थोड़ी भी वैल्यू मिली होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो जरूर इस पर एक लाइक कीजिएगा, मुझे कमेंट में जरूर बताइए कि नेक्स्ट आप क्या देखना चाहते हो, मैं डेफिनेटली वीडियोस लेके आऊंगा। यहां तक वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। देखते रहिए train with Shubham channel. Thanks for watching.